Madhya Pradesh में नीलगाय और जंगली सुअर के शिकार की अनुमति अब आवेदन करने के आठ दिन में मिल जाएगी। लाइसेंसी हथियार रखने वालों को ही अनुमति मिलेगी। वन विभाग लगभग 20 साल पुराने नियम में बदलाव करने जा रहा है। विधायकों की राय के बाद इसे मंजूरी दे दी जाएगी। विधायकों को पत्र भेज दिए गए हैं। वर्ष 2000 में नीलगाय को मारने और 2003 में जंगली सुअर को मारने के नियम बंधे थे। नए नियम में व्हाट्सएप या ईमेल पर रेंजर को भेजी गई सूचना को ही आवेदन माना जाएगा। शिकार की अनुमति का अधिकार भी जिला प्रशासन से लेकर फॉरेस्ट के एसडीओ को दिया जाएगा। इंदौर, उज्जैन, पन्ना, छतरपुर, रीवा सर्किल से जुड़े क्षेत्र में नीलगाय और खंडवा, होशंगाबाद, इटारसी, मंडला, उमरिया, डिंडोरी व टाइगर रिजर्व के आसपास के क्षेत्र में जंगली सुअर है। हथियार लाइसेंस से शिकार कर सकेगा। यदि किसी के पास लाइसेंस नहीं है तो वह उस जिले के किसी भी दूसरे लाइसेंसी व्यक्ति से शिकार करा सकेगा। फॉर्म में दोनों के नाम संयुक्त रूप से लिखे रहेंगे। समय सीमा तय रहेगी। आवेदन मिलने के बाद रेंजर पाँच दिन के भीतर मौके पर जाकर देखेगा और उसकी रिपोर्ट के बाद तीन दिन में एसडीओ मंजूरी देगा। निजी जमीन पर जानवर को मारने के बाद यदि वह जंगल में जाकर मारता है तो इसमें कोई विवाद नहीं होगा। एक बार में पाँच पाँच जंगली सुअर या नीलगाय को मारने की इजाजत रहेगी। TIME8 Madhya Pradesh के लिए ब्यूरो रिपोर्ट।
मैं हूं सीमा वर्मा और आप देख रहे हैं time eight Madhya Pradesh. Time eight Madhya Pradesh आपका अपना चैनल है। अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, फॉलो करें और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।
Madhya Pradesh में नीलगाय और जंगली सुअर के शिकार की अनुमति अब आवेदन करने के आठ दिन में मिल जाएगी। लाइसेंसी हथियार रखने वालों को ही अनुमति मिलेगी। वन विभाग लगभग 20 साल पुराने नियम में बदलाव करने जा रहा है। विधायकों की राय के बाद इसे मंजूरी दे दी जाएगी। विधायकों को पत्र भेज दिए गए हैं। वर्ष 2000 में नीलगाय को मारने और 2003 में जंगली सुअर को मारने के नियम बंधे थे। नए नियम में व्हाट्सएप या ईमेल पर रेंजर को भेजी गई सूचना को ही आवेदन माना जाएगा। शिकार की अनुमति का अधिकार भी जिला प्रशासन से लेकर फॉरेस्ट के एसडीओ को दिया जाएगा। इंदौर, उज्जैन, पन्ना, छतरपुर, रीवा सर्किल से जुड़े क्षेत्र में नीलगाय और खंडवा, होशंगाबाद, इटारसी, मंडला, उमरिया, डिंडोरी व टाइगर रिजर्व के आसपास के क्षेत्र में जंगली सुअर है। हथियार लाइसेंस से शिकार कर सकेगा। यदि किसी के पास लाइसेंस नहीं है तो वह उस जिले के किसी भी दूसरे लाइसेंसी व्यक्ति से शिकार करा सकेगा। फॉर्म में दोनों के नाम संयुक्त रूप से लिखे रहेंगे। समय सीमा तय रहेगी। आवेदन मिलने के बाद रेंजर पाँच दिन के भीतर मौके पर जाकर देखेगा और उसकी रिपोर्ट के बाद तीन दिन में एसडीओ मंजूरी देगा। निजी जमीन पर जानवर को मारने के बाद यदि वह जंगल में जाकर मारता है तो इसमें कोई विवाद नहीं होगा। एक बार में पाँच पाँच जंगली सुअर या नीलगाय को मारने की इजाजत रहेगी। TIME8 Madhya Pradesh के लिए ब्यूरो रिपोर्ट।
मैं हूं सीमा वर्मा और आप देख रहे हैं time eight Madhya Pradesh. Time eight Madhya Pradesh आपका अपना चैनल है। अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, फॉलो करें और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।